किसान भाईयों यह है स्वराज का 744 फाइव इस्टार फोर इस्टार है चार इस्टार में यह वही फाइव इस्टार नहीं है रिवर्स पीटियो के साथ आता है और इसमें आप देखेंगे इधर तो आपको यहाँ पर डबल हाइड्रोलिक पंप मिल जाता है डूल टाइप का यानी यह आपकी पाबर स्टेरिंग के लिए और लिपट के लिए हैड्रोलिक लिए बार बार काम करता है अलग-अलग सेपरेट पंप आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है साथी साइलेंश आप देखेंगे तो वही फुराना वाला मिल जाता है और इसमें साइड में सब्सक्राइब currently स्थाख छाट इंजिट इंजिन इसमें आपको देखने को मिलता है जो कि ट्रको-सांदार कीरियर की पाइंड ही का चुलींद नहीं हूं इसमें Dual Killege Option आपको देखने को मिल जाता है यानि Dual Killege के साथ ही अटेक्टर आता है साथ ही Power Steering मिल जाती इसमें Power Steering की बात करें तो भई इसमें Single Acting Power Steering आपको देखने को मिलती है काप ही Heavy Duty क्योंकि सौराज के अधिकतर अटेक्टरों में जो है आपको single acting power steering ही देखने को मिलती है और इसमें हम बात करें तो आपको adjustable adjustable front axle आपको यहां देखने को मिल जाता है यह adjust हो जाता है आप अपनी सुविदा के इसाब से इसको adjust कर सकते है बहुती जवर्जस्त टेक्टर होने वाला है यह भई सोराज का और बात करें इसकी gear की तो भई इसमें यह है आठ forward में और दो reverse में gear मिल जाते है यह gear lever है इसमें और इसमें forward में और reverse में center shift gear box के साथ आता है synchronous type के आपको center shifting gear box इस टेक्टर में देखने को मिलते है साथी dual के लिए आपको यहां देखने को मिल जाती और इसमें brake की बात करें तो oil brake आपको यहां देखने को मिल जाते है oil brake आपको इस टेक्टर में देखने को मिल जाते है यह differential lock इसमें मिलता नहीं है आपको seat के नीचे यह adjustable seat के साथ आता है इसको आप अपनी सुभजा के साथ आप से three sensing point आपको यहां देखने को मिल जाते हैं और 200 kg की lifting capacity इसके अंदर होती है three sensing point आपको यहां मिल जाते हैं copy heavy duty trolley वगेरा के लिए हिच्च मिल जाता है dual distributor valve आपको यहां देखने को मिलते हैं आप इसको अपने हिसाब से चला सकते हैं यह आपको जो है distributor bulb का यानी DC bulb का यह control lever है यहां पर इस पर पलाव बगेरा पल्टी पलाव बगेरा चला सकते हैं 12 वोल्ट का socket यहां पर देखने को मिल जाता है यहां पर पीछे वाले कि इंप्लीमेंट के लिए जो है रॉसनी यहां से पहुचा सकते हो यह light मिल जाती है और इसमें आपको त के सब्सक्राइखणा को मिलते हैं इस ओर इंजिन की बात कर लेते हैं तो से क्टर में आपको मिलता है दोस्तों तीन सिलेंडिरखा का साथ 1 से रेंडर 48 HP 31-36 CC का powerful engine आपको यहां देखने को मिल जाता है जो आपको 2000 engine rated RPM पर maximum power generate करके देने वाला बहुत ही powerful tractor होने वाला स्वराज का भई स्वराज का tractor हर एक जानदार होता है यह देखिए इसमें कापी जो है steering wheel पर आप देखिएंगे तो यह भाई ने अलग से लगवा दी है बागी steering wheel instrument cluster भी इसका पुराना है पहले जैता ही है सेम बहुत शानदा अटेक्टर है